नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साल 2023 में ग्रहन कब-कब लगने वाला है दोस्तों साल 2023 के दो ग्रहन जिसमें से एक सुरिय ग्रहन था और एक चंदर ग्रहन था समाप्त हो चुका है लेकिन अभी दो ग्रहन बचे हुए है ऐसे में आज के इस वीडियो में हम जानेंगे क्या आज की तारिक पर कोई ग्रहन है और 2023 में जो है कितने ग्रहन बचे हुए है और ये कब-कब लगेंगे तो दोस्तों वीडियो को सुरू से अंतक जरूर देखिएगा और चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा दोस्तों ग्रहन की जानकारी बहुत ही ज़्यादा महत्पूर्ण माना जाता है माना जाता है ग्रहन के टाइम में किसी भी प्रकार के सुभकामों को नहीं करना चाहिए ऐसे में अगर आप भी कोई सुभकाम जैसे की साधी विवा, गिरी परवेश, कोई नए वाहन की खरीदारी, किसी नए प्रोपर्टी की खरीदारी इन सब तरह के कामों को अगर आप करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको ग्रहन का समय, तारीख और सूता काल अवस्य पता होना चाहिए दोस्तों ग्रहन का समय इसलिए भी महत्पूर्ण हो जाता है क्योंकि ग्रहन अगर हमारे देश में लगे तो हमें कुछ सावधानियों का भी पालन करना होता है माना जाता है सुरिय ग्रहन या चंडर ग्रहन के दोरान हमें कभी भी भोजन नहीं करना चाहिए नहीं पानी पीना चाहिए और भोजन पकाना भी नहीं चाहिए हाला कि जो लोग बच्चे हैं, बुजूर्ग हैं और बीमार हैं उस पर यहनियम लागू नहीं होता है इसी प्रकार से हमें सुरिय ग्रहन को कभी भी खुली आँखों से नहीं देखना चाहिए क्यूंकि ग्रहन से निकलने वाली खतरना किरने हमारे आँखों को नुक्सान पहुँचा सकती है साथी में दोस्तों ग्रहन के टाइम में हमें किसी मंदिर में परवेस्ट नहीं करना चाहिए नहीं अपने गर में मौझूद पूजा अस्थल में प्रवेश करना चाहिए ग्रहन के बाद असनान अवस्य करना चाहिए और ग्रहन के बाद दान देने की विविशेष परमपरा है तो ऐसे में ग्रहन का समय और तारीख बहुत ही जादा महत्पूर्ण हो जाता है तो चलिए दोस्तो जानते हैं 2023 में ग्रहन कब-कब लगेंगे दोस्तो 2023 में अब दो ग्रहन बचे हुए हैं जिसमें से एक सुरिय ग्रहन और एक चंद्र ग्रहन होने वाला है अगर हम बात करें आज की तारीक की तो दोस्तो आज के तारीक पर कोई भी ग्रहन नहीं है अगला ग्रहन आपको 14 अक्टूबर 2030 दिन सनिवार को लगेगा यह एक वलाई कारश्चरी ग्रहन होगा यह रात के 8 बज कर 33 मेट से शुरू हो करके रात 2 बज कर 25 मेट तक लगने वाला है यह ग्रहन भारत में नहीं दिखाई देगा इसके बाद अगला जो ग्रहन है वह एक चंद ग्रहन के रूप में होगा और यह 28 अक्टूबर 2030 की रात 11 बज कर 31 मिनट से शुरू हो करके 3 बज कर 56 मिनट तक चलेगा यह ग्रहन भारत में भी मानिय होगा ऐसे में इस ग्रहन का सुतक काल भी मानिय होगा उमीद करता हूँ दोस्तों आपको जानकारी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक जरू कर दीजेगा